Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन topic पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। फ्रेंड्स जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो विशेष है, रिक्वेस्टेड है और बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी इस वीडियो की, तो मुझे लगा कि क्यों ना इस पर वीडियो शूट कर दिया जाए। और मैं आपको बहुत ही सरल और आसान विधि बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि किन गलतियों से ये व्रत जो है वो पूरा नहीं होता है। अगर कभी आपने किया भी है तो किन कारणों से पूरा नहीं हो सकता, आपने ऐसी कौन सी गलती कर दी है जिनसे इस व्रत में जो है वो थोड़े से इसके परिणाम गलत आते हैं, आप किस तरीके से सही विधि क्या है, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप वैभव लक्ष्मी जी का व्रत किस प्रकार से कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम शुरू करते हैं। देखिए इस व्रत को करने के थोड़े से नियम हैं, बहुत आसानी से किया जाता है, बहुत ही अच्छा होता है। आप अगर घर, मकान, अगर घर में किसी बच्चे की शादी की कोई समस्या चल रही हो, धन वैभव की कमी चल रही हो, तो आप किसी भी मनोकामना के लिए व्रत कर सकते हैं अपनी श्रद्धा अनुसार। अब ये व्रत कब करना है इसे आप समझ लें। ये व्रत हमेशा शुभ महीनों में किया जाता है। खर मास, मल मास, पितर पक्ष और चलता है एक और कुछ क्या बोलते हैं उसमें कोई याद नहीं आ रहा, ऐसा कुछ बोलते हैं, उसमें जो है ये व्रत नहीं किया जाता। बकाया कि आप इस व्रत को कभी भी शुरू कर सकते हैं। विशेष चीज़ क्या है? विशेष चीज़ ये है कि आपको कितने व्रत करने हैं, इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है, आपको आठ करने हैं, ग्यारह करने हैं, इक्कीस करने हैं, इक्यावन करने हैं, जितने आपकी सुविधा। मैं आपको ये कहूँगी अति उत्तम इसमें आठ होते हैं। इसमें आप अष्टलक्ष्मी की पूजा करते हैं, वैभव लक्ष्मियाँ होती हैं ये आठों, इसीलिए अति उत्तम इसमें आठ होते हैं। आप आठ व्रत करके नौवें में इनका उद्यापन भी कर सकते हैं। अब पूजा की विधि मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और आवश्यक चीज़ें क्या हैं पूजा में जो आपको चाहिए ही चाहिए हैं, जिनके व्रत जिनको लिए बिना या जिनके ना होने पर व्रत थोड़ा सा कहीं ना कहीं अधूरा रह जाता है, तो आप इन चीज़ों की व्यवस्था करने के बाद ही इस व्रत को शुरू करें। अगर धन की कमी है तो ये देवी धन और वैभव को ही देती हैं कलयुग में, तो आप इनकी पूजा करके बहुत आसानी से धन वैभव को भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम शुरू करते हैं। आपको इसके लिए चाहिए एक चौकी, उसके लिए आपको चाहिए लाल रंग का कपड़ा, उस पर लक्ष्मी जी के लिए अष्टदल कमल बनाने के लिए आपको चाहिए लाल या पीले रंग के चावल। आप चावल को घर में फूड कलर से रंग सकते हैं, बाजार से रंगे हुए मिल जाते हैं वो ले सकते हैं।
इसी रंग के चावल से आप जो है अष्टदल कमल बनाएंगे। उस पर आप हमारी माता लक्ष्मी जी को जो है वो विराजित करेंगे। लक्ष्मी जी को अगर आपके पास विग्रह है आप विग्रह रख सकते हैं, आपके पास अगर विग्रह नहीं है, फ़ोटो है, आप माता लक्ष्मी की फ़ोटो रख सकते हैं। अगर फ़ोटो भी नहीं है तो आप लक्ष्मी जी का श्री यंत्र भी रख सकते हैं। इसके बाद आपको करनी होगी कलश स्थापना। अब इस कलश स्थापना में विशेष क्या है आप इसे समझ लें। ये अष्टलक्ष्मी कलश है, तो ये बहुत जल्दी मतलब साउथ तरफ तो मिल जाता है। मैंने इसको अष्ट जैसे कि मैं व्रत करना चाह रही थी सो लक्ष्मी जी का, लेकिन मुझे ये कलश बहुत टाइम में जब मैं करना चाह रही तो मुझे नहीं मिला। अच्छा, उस समय ऑनलाइन भी नहीं था तो मुझे <laughs> नहीं मिल पाया। अब मुझे मिला तो मैंने ये ले लिया है। मैं इसका दिवाली पर इस्तेमाल करती हूँ। महालक्ष्मी जो पूजन आते हैं सोलह दिवसीय, उसमें इसका इस्तेमाल करती हूँ। तो आप देखेंगे कि इन पर जो है वो आठ लक्ष्मियाँ बनी हैं। तो ये अष्टलक्ष्मी कलश है, ये साउथ में मिल जाता है बहुत आसानी से। अगर आप साउथ साइड रहते हैं तो आपको वहाँ मिल जाएगा। आपको ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा, जब आप ऑनलाइन सर्च करेंगे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। ये तांबे में आता है, तांबे का ही होता है, पीतल का भी आता होगा, तो आप ट्राई कर सकते हैं। मुझे तांबे का चाहिए था तो मैंने तांबे का लिया। आप इसमें जो है कलश स्थापना करें चौकी के ऊपर, आप कलश रख दें। आठों लक्ष्मियाँ जो हैं आप पहले इस लोटे को अच्छे से साफ कर लें। इसमें जल, गंगा जल मिलाएं, लौंग, सुपारी, इलायची, पान का पत्ता, साथ ही साथ थोड़ा सा कच्चा दूध भी मिलाएं। ऊपर एक प्याली रखें, पान के, अशोक के या आम के पत्तों से पांच पत्ते लगा के कलश को सजा लें। आप एक जो है दीपक ले लें या उसमें प्याली ले लें, कटोरी ले लें, दीपक ले लें, जो भी आपको मिल जाए, उसमें आप पीले रंग के चावल रंग कर भरिए और उसके ऊपर आप जो है वो एक नारियल को लाल रंग के कपड़े से बांध कर रखिए। अब आप देख लीजिए कि आपको क्या चाहिए देवी जी से, आप ऐसी कौन सी इच्छा है जिसके लिए व्रत कर रही हैं या कर रहे हैं, तो आप उस मनोकामना को मांग कर वो नारियल आप उसी कलश के ऊपर रख दीजिए। कलश में आप कलावा बांधना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसके बाद आप जो है वो अष्टलक्ष्मी जो कलश पे बनी है उन सबको कुमकुम लगाइएगा, चावल चढ़ाइएगा। आपकी ये कलश स्थापना हो गई है। इसके बाद आप हमारी माता लक्ष्मी का संपूर्ण पूजन करिएगा। माता लक्ष्मी का पूजन करने से पहले गणेश भगवान का पूजन सर्वप्रथम होता है हर पूजा में, तो आप गणेश भगवान से पाड़ी के बना के पान के पत्ते पर रख लीजिएगा और उनका विधिवत पूजन कर लीजिएगा। आप माता लक्ष्मी का पूजन करिएगा, आप उनको कुमकुम चढ़ाइएगा और चावल चढ़ाइएगा, हल्दी चढ़ाइएगा, सुपारी चढ़ाइएगा, लौंग चढ़ाइएगा, इलायची चढ़ाइएगा, एक लाल रंग की चुनरी और सुहाग की सामग्री भी अर्पित करिएगा। इससे आपको अखंड सौभाग्य की प्राप्ति भी होती है।
साथ ही साथ आप एक कटोरी ले लीजिएगा, उसमें आप चांदी का या सोने का सिक्का रखने का प्रयास करिएगा। किसी कारणवश अगर सिक्का आपके पास नहीं है तो आप कोई भी गोल्ड की या सिल्वर की ज्वेलरी रख सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि ये वैभव की लक्ष्मी है और आप इसमें अगर सोने का पूजन करते हैं अति उत्तम होता है। तो आप एक गोल्ड की कोई भी ज्वेलरी रख सकते हैं, आप इयरिंग रख सकते हैं कानों के, अगर वो भी नहीं आपके पास नोज़ पिन है आप नोज़ पिन ही रख दीजिए। तो आप ऐसे रख के जो है पूजा कर लें। कुछ धन भी चढ़ाएं, दस रुपये, ग्यारह रुपये, बारह रुपये जो भी है आप चढ़ाइए। उसके बाद जो है वो दुर्गा माँ लक्ष्मी जी की स्तुति कर सकते हैं। आप चाहें तो लक्ष्मी चालीसा पढ़ सकते हैं, लक्ष्मी जी की आरती कर सकते हैं। तो विधि विधान से आप पूजन करें, आरती करें, माँ लक्ष्मी को भोग अर्पित करें। आप इसमें भोग में जो भी चाहें वो लगा सकते हैं, जो भी आपको फल, मिठाई, आप घर का बना खीर जो भी आप चढ़ाना चाहते हैं चढ़ा सकते हैं। विशेष इसमें ये कि जब आप लक्ष्मी जी की चौकी लगाएं तो चौकी के अगल बगल दोनों side, left and right side, केले के पल्लव ज़रूर बांधिएगा, जिसे हम लोग कुछ लोग मंडप भी कहते हैं, पल्लव कहते हैं, ये ज़रूर बांधिएगा। और इस प्रकार से आप अपनी माता लक्ष्मी जी का जो है वो पूजन करिएगा, सब लोगों को स्नान कराइएगा, अच्छे से पूजा पाठ करिएगा। जैसे कि स्नान की पूजा की विधि आप लोग मेरे किसी भी पूजा में देख सकते हैं, मैंने दिखाई हुई है, दीपावली के पूजन में देख सकते हैं, उसमें आपको माँ लक्ष्मी जी की पूजन की विधि मिल जाएगी। तो आप जो है अच्छे से पूजा करिएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको अपने ये चौकी आपको सिर्फ एक बार लगानी है, मतलब प्रथम शुक्रवार को ही आपको लगानी, कलश स्थापना करके आपको प्रथम शुक्रवार को ही पूजा करनी है। अब अगर आप आठ दिन का व्रत, आठ शुक्रवार का कर रहे हैं, ग्यारह शुक्रवार का कर रहे हैं, इक्कीस शुक्रवार का कर रहे हैं, तो अब आप समझ लीजिए कि जो चौकी आपने लगाई है, जो सामान आपने उस पर लगाया, जो कलश आपने रखा है, अगले दिन शनिवार को उनका जो है आप विसर्जन कर देंगे। जल को आप किसी गमले में डाल दीजिएगा, लौंग से पहाड़ी इलायची को आप किसी जल में प्रवाहित कर सकते हैं, भूमि विसर्जन कर सकते हैं। आप चाहें तो नारियल को मंदिर में रख सकते हैं जब तक आपका व्रत पूर्ण नहीं हो जाता है, लेकिन कुछ चीज़ें इसमें विशेष हैं जिनका आप ध्यान रखिएगा। आप नारियल को मंदिर में रख सकते हैं, हर शुक्रवार को आप विधिवत उस नारियल का पूजन कर सकते हैं माता लक्ष्मी की प्रतिमा के साथ। अगर नहीं करना चाहते तो आप उस नारियल का विसर्जन भी कर सकते हैं। जिन नारियल से हम मन्नत मांगते हैं उन्हें फोड़ा नहीं जाता है, इस बात का आप विशेष ध्यान रखिएगा। उसके बाद ये आपने प्रथम शुक्रवार की आपकी पूजा, माता लक्ष्मी का व्रत आपको शुक्रवार को करना है, इनका दिन शुक्रवार होता है, आपको शुक्रवार को करना है। फिर हर हफ्ते जैसे कि आपका अगला सोमवार आएगा तो फिर आपको चौकी लगा के पूजा नहीं करनी होगी, आपको कलश स्थापना नहीं करनी होगी, आपको साधारण तरीके से माता लक्ष्मी को जो है वो पुष्प अर्पित करिए लाल रंग के, आप उन्हें हल्दी कुमकुम लगाइए, उनकी आरती करिए, आप चाहें तो लक्ष्मी चालीसा भी कर सकते हैं। तो ये आपको हर शुक्रवार को करना है। ये पूजा का समय क्या है? ये पूजा सूर्य अस्त से पहले की जाती है, मतलब सूर्य अस्त होने के पहले के जो घंटा आधा घंटे का टाइम होता है आपको उस समय ये पूजा करनी होती है। अब इस व्रत में विशेष नियम क्या है, आप ये समझ लें। नियम ये है कि आप इस पे दोनों टाइम फलहार कर सकते हैं, एक टाइम फलहार कर सकते हैं। आप जो है शाम के समय नमक भी ले सकते हैं। अगर आप किसी कारणवश आपका शरीर जो है साथ नहीं दे रहा है तो आप शाम में कुट्टू के आटे की पूड़ी बना के खा सकते हैं, फलहार कर सकते हैं। अन्न का प्रयोग नहीं किया जाता तो ध्यान रखिएगा, अन्न नहीं खाना है। जैसे और सब व्रत में हम लोग पूड़ी खा लेते हैं या आटे के पराठे खा लेते हैं, सोलह सोमवार के व्रत में हम लोग पूड़ी दही पराठा खा लेते हैं, आपको इस तरीके से नहीं खाना है। आपको नमक ले सकते हैं लेकिन फलहार के साथ कुट्टू के आटे की पूड़ी बना के आप खा सकते हैं। अब यही आपको जितने भी शुक्रवार का आपका व्रत है आपको उतने शुक्रवार तक यही चीज़ खानी है। हर व्रत का एक नियम होता है खाने पीने का, तो ध्यान रखिएगा। ये नहीं कि आपने शुक्रवार को खीर खा ली तो अगले पे आपने नमकीन खा लिया, फिर तिबले पे कुछ और खा लिया, तो ऐसे नहीं करना। आपको आठों सोमवार तक रेगुलर वही चीज़ खानी है। सुबह में आप फल खा सकते हैं, शाम को आप जो है माता लक्ष्मी की पूजा करके जो भी प्रसाद बनाए उनको और चढ़ाएँ, उसके बाद आप उसे ग्रहण कर सकते हैं, अपने परिवार कुटुंबियों में भी बांट सकते हैं। अब ये है कि क्या ये व्रत घर के बाहर किया जाता है? कुछ लोग कहते हैं नहीं किया जाता। मैं ये कहती हूँ कहीं भी रह के किया जा सकता है। भगवान की आराधना में ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं हम घर में हैं तो ही करेंगे, हम बाहर गए हुए तो नहीं करेंगे। आप कहीं भी कर सकते हैं। प्रभु का जप नाम आप कहीं भी ले सकते हैं, किसी भी स्थान से ले सकते हैं, इस पर कोई रोक नहीं। तो आप घर के बाहर भी हैं तब भी आप ये पूजा कर सकते हैं। अगर किसी को इस बीच पीरियड आ जाते हैं तो वो इस व्रत को कर सकता है, बाकायदा फलहार करेगा, बस पूजा नहीं करेगा और आप मानसिक पूजा करेंगे। माता लक्ष्मी का जप आप मानसिक रूप से करते रहेंगे। अपनी हर गलती के लिए जब आप पूजा करेंगे तो माता लक्ष्मी से क्षमा मांगे, क्योंकि अनजाने जाने हमसे बहुत सारी गलतियां होती रहती हैं, उनके लिए माता से आप क्षमा मांग सकते हैं। तो ये था जो है वैभव लक्ष्मी व्रत कथा, जो मैंने आपके साथ विधान जो था, पूजा कथा नहीं थी, पूजा की विधि थी जो मैंने आपको शेयर की। इस टाइप की पुस्तक आती है, ज़रूर ले लीजिएगा, ये पूजा में रखी जाती हैं। उसके बाद जब आप इनका उद्यापन करेंगे तब इन पुस्तकों की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें अष्टलक्ष्मी जी के नाम हैं, तो मैं आपको वो नाम बता देती हूँ कि हमारी अष्टलक्ष्मियाँ कौन-कौन सी हैं। सर्वप्रथम श्री गंग गजल लक्ष्मी है ये, दूसरी है आधि आदि लक्ष्मी, विजया लक्ष्मी, ऐश्वर्या लक्ष्मी, विराल लक्ष्मी और उसके बाद है धन्या लक्ष्मी। मैं ठीक से नाम शायद नहीं ले पा रही हूँ, धान्या लक्ष्मी होगी या धन्या लक्ष्मी होगी, तो आप ये देख सकते हैं ये है। और उसके बाद जो है सनातनी लक्ष्मी है। तो इस प्रकार से अष्टलक्ष्मी है। वैभव लक्ष्मी में अष्टलक्ष्मी की पूजा होती है, इसीलिए मैंने आपसे कहा कि आप व्रत करिएगा तो अष्टलक्ष्मी का कलश आप चाहें तो ऑनलाइन खरीद के कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी कि आपको जो है इनका उद्यापन कैसे करना है, कब करना है। देखिए, आप जब तक इनका उद्यापन नहीं कर देते तब तक आपको शुक्रवार का व्रत रहना ही होगा। तो अगर आपने आठ शुक्रवार का संकल्प लिया, ग्यारह का लिया, तो बारहवें में आपका इनका उद्यापन कर देना चाहिए। वो अति उत्तम होता है, आपको व्रत का पूरा फल मिलता है। जैसे हम लोग कोई होम यज्ञ करते हैं और जब तक हम लोग उसका प्रसाद नहीं ग्रहण कर लेते हैं उसी स्थान पर खड़े होकर, तो ऐसे में उन चीज़ों का लाभ नहीं मिलता है। तो जब आप कोई यज्ञ करते हैं, उसका प्रसाद ग्रहण कर लेते हैं, उसी स्थान पर खड़े होकर एक गिलास पानी पी लेते हैं, तो आपको पूर्ण लाभ मिलता है ऐसे व्रत का। तो फ्रेंड्स, वैभव लक्ष्मी के व्रत की पूर्ण संपूर्ण कथा जो थी, विधि थी, मैंने आपके साथ शेयर की है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.